Once again welcome back to my YouTube channel. तो आज की वीडियो में हम YouTube के नए feature Creator Music के बारे में जानने वाले हैं, जिसको यूज करके आप दुनिया का कोई भी Copyright सॉन्ग अपने सॉन्ग में यूज कर सकते हो। यूज ही नहीं कर सकते, उसके साथ साथ उसे monetize करके अर्निंग भी कर सकते हो। इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। साथ में हम जानेंगे कि अगर आप कोई लोफाई सॉन्ग बनाते हो, Remix songs बनाते हो, Cover Songs बनाते हो, उसमें आपको Copyright मिलते हैं। उसमें Copyright ना मिले और वो यूट्यूब पे रिलीज हो जाए, उससे आप monetize करके अर्निंग भी कर सको। तो कैसे करना है वो आज की वीडियो में मैं उसको डिटेल में बताने वाला हूं। तो बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को शुरू।
CampusEmo right here, man.
तो सबसे पहले हम बात करेंगे YouTube के नए feature Creator Music के बारे में। ये कब से इंडिया में स्टार्ट होगा वो भी मैं बताऊंगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, डिटेल में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे बेनिफिट्स के बारे में। अगर आप लोफाई सॉन्ग्स बनाते हो, Cover Songs बनाते हो, Remix songs बनाते हो, व्लॉग्स में कोई बॉलीवुड सॉन्ग्स यूज करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो, इस फीचर को यूज करके आप उससे बेनिफिट ले सकते हो। तो अगर आप रिमिक्सर हो, लोफाई सॉन्ग्स बनाते हो, Cover Songs बनाते हो, दुनिया का कोई भी सॉन्ग यूज करना चाहते हो जो कि लाइसेंसेबल है, यूट्यूब पे प्रेजेंट है, तो इस फीचर के आने के बाद वो आप यूज कर सकते हो और उससे अर्निंग भी कर सकते हो। Creator Music के तीन फीचर्स है। फर्स्ट फीचर की हम बात करते हैं वन शॉट लाइसेंस बाय। अगर आप कोई सॉन्ग परचेज करना चाहते हो, उसका लाइसेंस परचेज करना चाहते हो, वन टाइम पेमेंट करके आप उसका लाइसेंस बाय कर सकते हो और अपने सॉन्ग में उसे यूज कर सकते हो, उससे monetize भी कर सकते हो। कैसे करना है? फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं एक आर्टिस्ट हूँ, वैसे तो सच में आर्टिस्ट ही हूँ, मेरा एक कोई सॉन्ग है और आप उसे यूज करना चाहते हो, मैंने यूट्यूब पे प्रेजेंट कर दिया कि मैं अपना ये सॉन्ग का लाइसेंस दस डॉलर का आपको देना चाहता हूं। आप उसे बाय करोगे दस डॉलर का, मतलब अप्रॉक्सीमेटली आठ सौ रुपए का आपने वो लाइसेंस बाय कर लिया। आप अपने सॉन्ग में मेरा सॉन्ग यूज कर सकते हो और आपको कोई Copyright नहीं मिलेगा। आप कोई बॉलीवुड का सॉन्ग भी यूज कर सकते हो जो कि लाइसेंसेबल है, आप कोई Remix सॉन्ग भी यूज कर सकते हो जो कि लाइसेंसेबल है। लाइसेंस की कॉस्ट डिपेंड करेगी चैनल के साइज पर। मैं एक ओरिजिनल आर्टिस्ट हूं तो ये मेरी मर्जी है कि मैं लाइसेंस किसे कितने रुपीस का बेचना चाहता हूं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके चैनल का साइज है हजार सब्सक्राइबर, तो ऑब्वियसली आपके जो लाइसेंस की कॉस्ट होगी वो कम होगी। अगर आपके चैनल का साइज है बिग, मतलब अगर आपके लाख सब्सक्राइबर है, वन मिलियन सब्सक्राइबर है, तो आपको थोड़ा ज़्यादा पे करना पड़ेगा, जो कि मेरे हिसाब से एक जायज़ बात नहीं है, बट यूट्यूब ने हमें फीचर दिया तो उससे हमें अग्री करना ही पड़ेगा। तो फॉर एग्जांपल, अगर आपको मैंने दस डॉलर का एक लाइसेंस दिया है, आपका हज़ार सब्सक्राइबर है, तो आप आठ सौ रुपये में यूज़ कर सकते हो। अगर आपके लाख सब्सक्राइबर है तो उसी हिसाब से आपको कीमत चुकानी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल ढाई सौ डॉलर, तीन सौ, पाँच सौ डॉलर भी देना पड़ सकता है आपके चैनल के साइज के अकॉर्डिंग। तो सेकंड जो फीचर है वो है रेवेन्यू शेयर मॉडल। उसमें क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल मैं एक आर्टिस्ट हूँ, मैं अपना सॉन्ग लाइसेंस के लिए नहीं देना चाहता यूट्यूब को, मतलब कि आप वन टाइम पेमेंट करो उससे यूज़ ना कर पाओ। आप अगर मेरा सॉन्ग यूज़ करना चाहते हो तो आपको 50-50 रिवेन्यू डिवाइड करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल मैं अपने सॉन्ग से लाख रुपए कमाता हूँ, आप वही सॉन्ग यूज़ करना चाहते हो, ठीक है, तो आप भी अगर लाख रुपए कमाते हो तो पचास हज़ार मुझे देना पड़ेगा और पचास हज़ार आपको मिलेगा। वो आपको डायरेक्टली मुझे बैंक अकाउंट में नहीं देना पड़ेगा। अगर आपने रिवेन्यू शेयर मॉडल ऑप्ट किया है तो ऑटोमेटिकली जब आप यूट्यूब से अर्निंग करोगे मोनेटाइजेशन के थ्रू, आप पचास हज़ार रुपये अर्न करते हो तो पच्चीस हज़ार मुझे, पच्चीस हज़ार आपके अकाउंट में ऑटोमेटिकली डिस्ट्रीब्यूट कर देगा यूट्यूब। तो ये सेकंड फीचर था। इसमें आपको मतलब लाइसेंस बाय करने की जरूरत नहीं है। जब आपने रिवेन्यू शेयर मॉडल को ऑप्ट किया, आप वन टाइम एक सॉन्ग यूज कर सकते हो। और फर्स्ट का भी मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आपने लाइसेंस बाय कर लिया तो आप एक ही वीडियो में उसे यूज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल जब आप उसे लाइसेंस को बाय करोगे आपको एक की मिलेगी। जैसे आप कोई सॉफ्टवेयर बाय करते हो तो आपको एक की मिलती है ना, तो वन टाइम यूज होती है। सो आपको वो की मिलेगी जब आप अपना सॉन्ग अपलोड करोगे वो लाइसेंस के थ्रू। आपने मेरा सॉन्ग यूज करके कोई सॉन्ग अपलोड कर दिया लाइसेंस बाय करने के बाद, तो आपको कॉपीराइट क्लेम तो आएगा, बट वहां पे आप जब वो की मतलब मेरा लाइसेंस कोड डालोगे तो आपके कॉपीराइट वो रिमूव हो जाएगा, ठीक है। जैसे एक आप सॉफ्टवेयर बाय करते हो, उसमें एक की डालते हो, वो आप एक्टिवेट कर लेते हो, आपका सॉफ्टवेयर आपके ही लैपटॉप पे चलता है, आपके ही कंप्यूटर पे चलता है, वो कोई और यूज नहीं कर सकता, ठीक है। तो लाइसेंस भी ऐसे ही वर्क करेगा, रिवेन्यू शेयर मॉडल भी ऐसे ही वर्क करने वाला है। थर्ड फीचर है कि non licensable songs. For example मैं एक अरिजीत सिंह हूँ, आतिफ असलम हूँ, बादशाह हूँ, रफ्तार हूँ, बोहेमिया हूँ, कोई भी हूँ फेमस आर्टिस्ट, और मैं चाहता हूँ कि मैं अपने सॉन्ग को यूट्यूब को बेचूँ ना, मतलब लाइसेंस के लिए वैलिड ना करवाऊँ। अगर आप मेरा सॉन्ग बाय करना चाहते हो, अगर वो लाइसेंसेबल नहीं है और आपने वो सॉन्ग यूज़ किया अपने सॉन्ग को बनाने में, Remix करने में, लोफाई बनाने में, तो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक आएगी ही आएगी। स्ट्राइक नहीं मतलब कॉपीराइट क्लेम आएगा, आप उसे अर्न नहीं कर पाओगे, monetize नहीं कर पाओगे अगर वो सॉन्ग लाइसेंसेबल नहीं है। तो यूट्यूब का जो एक क्रिएटर स्टूडियो होता है, जहां पर आप अपना एनालिटिक्स देखते हो, सब्सक्राइबर देखते हो, अर्निंग जो होती है, हमारा रिवेन्यू जो होता है यूट्यूब के क्रिएटर स्टूडियो पे, वहीं आपको ये Creator Music का एक फीचर, एक टैब आने वाली है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो ये जब Creator Music का फीचर इंडिया में वैलिड हो जाएगा, अभी जैसी र्यूमर्स चल रही है ये नेक्स्ट मंथ हमारे इंडिया में आने वाला है। अभी जो है अमेरिका में बीटा वर्जन के जो यूजर्स है उसके लिए ये रोल आउट कर दिया गया है फीचर। बीटा वर्जन के यूजर है वो अभी यूज कर सकते हैं, इससे अर्निंग मतलब लाइसेंस बाय कर सकते हैं, रेवेन्यू शेयर यूज कर सकते हैं। इंडिया में एक्सपेक्टेड है कि 2023 में जनवरी में आ जाएगा। अगर आप ये जनवरी में वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट करके बताना कि ये रोल आउट फीचर हो चुका है कि नहीं हुआ, ठीक है। तो जब आप अपने, मैं एक ओरिजिनल आर्टिस्ट हूँ, मैं अपना सॉन्ग रिलीज करूंगा तो मुझसे पूछा जाएगा कि आप इसे लाइसेंस आउट करना चाहते हो, इसका लाइसेंस आउट करना चाहते हो, या आप रिवेन्यू शेयर मॉडल के थ्रू अपना सॉन्ग रिलीज करना चाहते हो। ओरिजिनल सॉन्ग जब आप डिस्ट्रीब्यूट भी करोगे डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू, या यूट्यूब पे आप रिलीज भी करोगे एक सॉन्ग न्यू, मतलब ओरिजिनल सॉन्ग रिलीज करोगे, तो आपसे पूछा जाएगा, जैसा मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, बट आपसे पूछा जाएगा। एंड थर्ड आपसे पूछा जाएगा कि आप चाहते हो कि आपका जो सॉन्ग है उसका कोई लाइसेंस ना हो।
आप डायरेक्टली उसे इग्नोर करोगे, यूट्यूब Creator Music को इग्नोर करोगे तो ऑटोमेटिकली आपका जो सॉन्ग है वो लाइसेंस के लिए वैलिड नहीं होगा, आप उसका लाइसेंस नहीं सेल आउट कर पाओगे। जब आप अपने ओरिजिनल सॉन्ग upload करोगे यूट्यूब पे तब ये वैलिड होगा, जब ये रोल आउट हो जाएगा इंडिया में, ठीक है। तो अब बात करते हैं जो ओरिजिनल आर्टिस्ट है उनको क्या फायदा होगा इस Creator Music का। जैसे मैं एक ओरिजिनल सिंगर हूँ, ठीक है, अगर मैं अपना लाइसेंस रोल आउट करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं अपने सॉन्ग से एक लाख रुपया कमा रहा हूँ, मैंने लाइसेंस आउट किया दस डॉलर का, अगर उसे हजार लोग बाय कर रहे हैं, ten into thousand, eighty thousand rupees मैं लाइसेंस सेल आउट करके भी कमा रहा हूँ और एक लाख मैं monetize करके भी अपना सॉन्ग अर्न कर रहा हूँ। ये तो हो गया एक ओरिजिनल आर्टिस्ट का लाइसेंस सेल आउट करके अर्निंग का। देन सेकंड बेनिफिट है जब आप अपना रेवेन्यू शेयर मॉडल, वो मेरे को लगता है कि एक ज़्यादा ऑप्ट किया जाएगा आर्टिस्ट के थ्रू, क्योंकि जब आप अपना ओरिजिनल सॉन्ग रिलीज करोगे आपको एक्सपेक्टेड है कि वो वायरल हो सकता है, आप उससे दस लाख रुपए कमा सकते हो। जब आप किसी और आर्टिस्ट को उसके यूज़ करने के लिए दोगे तो वो भी शायद एक लाख रुपए तो कमाएगा, फिफ्टी थाउजेंड उसका रेवेन्यू आपको मिलेगा। ऐसे अगर पचास आर्टिस्ट ने आपका, मतलब फेमस पचास आर्टिस्ट ने आपका सॉन्ग यूज़ कर लिया, वो अगर हर आर्टिस्ट आपको मतलब खुद एक लाख रुपए, एक लाख छोड़ो, दस हज़ार रुपये कमा रहा है, तो पचास आर्टिस्ट से आपको पाँच पाँच हज़ार रुपये आने वाले हैं, तो मतलब कि पच्चीस हज़ार रुपये आप उसे रेवेन्यू शेयर मॉडल से भी अर्न कर सकते हो। देन थर्ड फीचर तो I don't think कि ओरिजिनल आर्टिस्ट को बेनिफिट देगा कि वो अपने लाइसेंस ही सेल आउट नहीं कर रहे हैं मार्केट में, बट हाँ कई फेमस आर्टिस्ट को वो हेल्प करेगा। फॉर एग्जांपल अरिजीत सिंह को हेल्प करेगा, वो अपना लाइसेंस मार्केट में नहीं देना चाहते, मतलब कि खुद ही वो इतना ज़्यादा कमा सकते हैं, एक सॉन्ग से टेन मिलियंस दस लाख रुपए कमा रहे हैं वो एक सॉन्ग को अपने यूट्यूब को रिलीज़ करके। वो क्यों चाहेंगे कि उनके जो सॉन्ग है उसके लाइसेंस बिके, उसके पचास हज़ार लोग और खरीदें, क्यों चाहेंगे? वो चाहेंगे कि उनकी जो सॉन्ग की है वो मोनोपोली रहे मार्केट में, मतलब कि कोई उसे यूज़ ना कर पाए। तो ये तो थे बेनिफिट्स क्या है Creator Music के। अब बात करेंगे कि आप कैसे अपने lofi songs, remix songs, cover songs बिना Copyright के यूट्यूब पे रिलीज कर सको और उससे अर्निंग monetize करके कर सको। तो जानते हैं कैसे उसे करना है। तो मैं यहाँ सिर्फ बात कर रहा हूँ यूट्यूब पे आप कैसे ये सॉन्ग्स रिलीज कर सकते हो। मैं कोई डिस्ट्रीब्यूटर की बात नहीं कर रहा हूँ कि आप अपने lofi songs, remix songs Spotify पर, एप्पल म्यूजिक पर, अमेजोन पर कैसे रिलीज करो। मैं यहाँ सिर्फ बात कर रहा हूँ यूट्यूब पर कैसे आप उसे रिलीज करके अर्न कर सकते हो। तो करना क्या आपको, चार से पांच सॉन्ग्स चूज कर लीजिए जो फेमस हो, फेमस भी ना हो, अगर आपके जो पसंद के है चार पांच सॉन्ग्स उठा लीजिए, कहीं से चूज कर लीजिए और उनको यूज करते हुए आपको सेगमेंट में अपना एक सॉन्ग तैयार करना है। सेगमेंट में कैसे करना है वो मैं आगे बताऊंगा। अगर आप कोई lofi song, remix song, cover song बना रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा दो से तीन मिनट की लेंथ का ही सॉन्ग बनाएं। अगर आप चाहते हो कि तीन मिनट से ऊपर का कोई आपको सॉन्ग बनाना है तो मैं श्योर नहीं हूँ कि आपको वो Copyright आएगा या नहीं आएगा। सेवेंटी परसेंट चांसेस है कि आपके Copyright आएगा ही आएगा अगर आपका सॉन्ग तीन मिनट से ऊपर है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा तीन मिनट से छोटा दो से ढाई मिनट का ही सॉन्ग बनाए। सेगमेंट में आपको कैसे यूज करना है मैं आपको बताता हूँ।
पांच सॉन्ग उठाए आपने, ठीक है, फॉर एग्जांपल आपने केसरिया उठा लिया, चन्ना मेरे उठा लिया, कोई भी आपने पांच सॉन्ग्स उठा लिए। आपको कैसे यूज़ करना है, स्टार्टिंग में आपको 10 से 15 सेकंड फर्स्ट सॉन्ग यूज़ करना है, देन 15 से 30 सेकंड में, 15 से 13 सेकंड में आपको सेकंड सॉन्ग यूज़ करना है, देन फिर फर्स्ट सॉन्ग यूज़ करना है, देन फोर्थ कीजिए, फिफ्थ कीजिए, देन फर्स्ट कीजिए, देन सेकंड कीजिए। ऐसे करते करते सेगमेंट में मतलब 10 10 15 15 5 5 सेकंड का यूज़ करते हुए आपको 3 मिनट से 2.5 से 3 मिनट का सॉन्ग तैयार करना है। बैकग्राउंड जो म्यूजिक होगा वो कोशिश कीजिए कि आप ओरिजिनल खुद बनाएं, बेसिक सी बीट बना लीजिए, उसे ही बैकग्राउंड में प्ले कीजिए और उसके ऊपर आप 4 से 5 से 6 सॉन्ग्स जो फेमस सॉन्ग्स हैं उन्हें यूज़ कीजिए उनके म्यूजिक के साथ। तो होता क्या है, कॉपीराइट कैसे आता है मैं आपको बताना चाहूँगा। जो यूट्यूब की एल्गोरिदम्स है वो डिटेक्ट करती है कि आपने कौन सा सॉन्ग यूज़ किया है तो आपको कॉपीराइट डाले। कोई वहाँ पर लोग नहीं बैठे हैं, कोई इंसान नहीं बैठा है कि चेक करने के लिए कि हाँ आपने ये सॉन्ग यूज़ किया है तो आपको कॉपीराइट आएगा। वहाँ पे एल्गोरिदम्स होती है यूट्यूब की जो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करती है कि आपका ये सॉन्ग यूज़ हुआ है तो कॉपीराइट आएगा। तो अगर आप 5 से 6 सॉन्ग यूज़ करोगे तो ऑटोमेटिकली <laughs> एल्गोरिदम भी कंफ्यूज हो जाएगी कि ये कौन सा सॉन्ग यूज़ किया है। ये कोई मैं आपको बताना चाहूँगा फेयर यूज़ नहीं है यूट्यूब का, ये एक अपनाई गई आर्टिस्ट के थ्रू ट्रिक है जिसके थ्रू कॉपीराइट नहीं आता है। मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ अगर आपने ये जो सेगमेंट में यूज़ करके सॉन्ग बना दिया तो आपका कॉपीराइट नहीं आएगा, उसे आप monetize भी कर सकोगे और उससे आप अर्निंग भी कर पाओगे, इसकी मैं गारंटी दे रहा हूँ। बट हाँ, अगर आपने 10 से 15 सेकंड को नहीं अपनाया और 20 से 25 सेकंड का कोई एक सॉन्ग यूज़ कर रहे हो, देन फिर 20 से 25 कर रहे हो, 30 कर रहे हो सेकंड, तो मैं गारंटी दे सकता हूँ आपका कॉपीराइट आएगा ही आएगा। बट ट्राई कीजिए 5 से 10 से 15 सेकंड ही सेगमेंट में यूज़ करें, ब्रेक में यूज़ कीजिए, डेफिनेटली आपका कॉपीराइट नहीं आएगा। आई होप आपको ये वीडियो यूजफुल लगी होगी। Lofi song, cover songs, remix song जब भी आपको ये रिलीज करो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक जरूर देना, मैं भी सुनूंगा कि कैसा आपने सॉन्ग बनाया है। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चाहते हो कि ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए और लेके आऊँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। जुड़े रहिए मेरे साथ, आपके लिए और भी ऐसी वीडियोस मैं बनाता रहूँगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep watching CampusEmo, peace out.